चलिए हमारे साथ हमारे ता फेवरेट एडम साहब भी आ गए हैं बहुत-बहुत स्वागत है आपका एडम साहब यारे बच्चों जो कुछ करना तरह कर लो अब वालेकुम स्वागत थेंक यू तो वरी मच्च यार मुझे स्वागत का आंसर नहीं आता है इस वैसे मैंने वा ये वीडियो का ये पॉशन ये exact portion ये थैंगे थे मैंने सुना कुम्हारा कुरान कहता है कि जब भी बच्चा पैदा होता है वो फित फुरस में पैदा होता है फिर उसके माबाप उसको जूज को यहूदी बनायते हैं यहूदी आए साही बनायते हैं अब वो मुहम्मध जब पैदा हुआ उसका बाप काफिर उसकी मा काफिर चोरी का से आ गई यार इतने स्टूपिड आर्क्यूमेंट है इन लोगों के इतने स्टूपिड आर्क्यूमेंट है बंदा पुछे यार तुम लोग किस दिमाग से सूचते हैं यार तक दिमाग है क्या बूसा बराबा तुम को होंगे दिमाग में मैं कहता हूँ कि ऐसे लोग यह इसलाम में रहें भाई इनकी ज़रूरत निया बाहर बाहर इसलाम से बाहर जाकर ना बाकी साधी ठीजिस को भी खराब करेंगे शले अपर एक बच्चा का फिर गडर में पैदा हो रहा है मा का फिर बाव का फिर छे साल की नहीं पता हुआ तुम भी पैचाने कोई पढ़ा दीजएगा कोई मसला नहीं है लेकिन देखो एक इंपोर्ट बात हदीसों में मिलता है कि महममद जिस वकत काफिर था ठीक है और लड़का था जवान लड़का था उसने काबे की तामीर में इसा लिया ठीक है, सबसे पहला मुहम्मद बंदा था, जो के उस दिन सुपह सुपह पोंचा, ताके हिजरा इसवद वो लगा सके और फिर उसने बंदों को बलाया, चारो कोनों में, चारो कबीलों के लोगों को खड़ा कि और सेंटर में जरासवद लगा और वो वहाँ पे लगाया अब साहिल माई क्वेश्चिन इस, कि ये वो वकत है, जिस वकत वहाँ पे तीन सु साथ भूत थे अब जब आप एक मंदिर, और काबा उस वकत मंदिर है, अब जब आप एक मंदिर की तामीर कर रहे हो, और उस मंदिर की तामीर के हिस्सेदार हो, तो भाई मुझे ये बताओ, कि जब आप मंदिर तामीर करते हो, जो लोग मंदिर तामीर करते हैं, क्या वो लोग मंदिर में जाके जब तामीर खतम करते हैं सबसे पहले वो लोग नहीं होते जो पूजा करें और दूसरा एडम साब इनका आर्ग्यूमेंट इतना लेम और इतना भद्दा सा आर्ग्यूमेंट था और इसने जो हदीश पेश की उसमें एक और एक कॉमेडी क्या थी वालू मगर आपने ग इजाजत दी तो जाहिड सी बात है वह मुष्रिक थी इसी वजह से नहीं दी बिल्ट यह बंदा कहता है कि इस मामले में ठीक है इजाजत नहीं दी वह मुश्रिक होगी इसके वज़े से लेकिन हम सुकूत को तरजी देते हैं सुकूत यानि चुप रहने को अरे क्यों भाई अरे सकूत से पहले सकूत से पहले अगर इसी बात को अगर आप देखो तो 45 सेकंड पहले उसने बात मान ली थी हाँ मानी थी उसकी माँ हाँ काफिरा मरी थी मुश्रिक थी तो 45 सेकंड पहले मान के उसने का हम शकूत दर्जी देते हैं हमें पता है कि उसकी माँ काफिरा थी हमें पता है कि उसकी माँ श्रीक थी लेकिन बोलते नहीं अधीय जो वेलमिननालोजी है ना मुझे समय नहीं आती यह इंडियन लोगों के साहती अर्बिक टरॉम तरजीह को किसी को कि समझ निए आएगा किसी को समझ निए आएगा सकूत निकला लफज सकूनत से यानि कि ठैर जाना ना बोलना क्लाम ना देना लेकिन इस टूपीड़ इन साहिल तुपोल चुका है यह और इस तो बौल चुकें यार इस अग्यों फितने जिए तूपिड अ बाप जो आर्ग्यूमेंट दे रहे हो इसका मतलब अगर बाप और चोरी करता है तो बेटा भी चोरी करें आप चोरी करने में और एक वेट में जमीन आस्मान का फरक है जाहिल इंसान जब एक बच्चा होता है अगर वो हिंदू के घर में पैदा हो रहा है उसकी मां अगर मू बच्चे को करने चोड़के तुनी नहीं जाएगी बच्चे तु रुक तुन्हें अलग की बात करनी है मैं मंदर जा रहा हूँ अरे मुझे नहीं बता लाग को ने तेरे को बता लाग गया लाग को ने तू यहां बैट इसकी फेट की मिसाल देरा चोरी के साथ तुम कहना जा रहे हो कि तुम्हारा बाप चोर है तो बाई डीफॉल्ट तुम भी चोर आप गदे इंसान तुम मुमिन हजरात जो है बच्चों को अपने घर पे छोड़के मज़िद जाते हो गया इनका मज़बी चोरी का है तो चोरी की मिसाल देंगे ना हाँ एक्जाइब चोरी की मिसाल दो जहां पर बनती है अगर मिसाल किसी जगा पर फिट हो रही है चोरी की डेफिनेटली गेविट मुझे यह इतराज नहीं है लेकिन यहां पर आप आर्गिमेंट का दे रहे हो अगर तुम वच्छा काफिर नहीं होगा तो क्या होगा आप सही हदीश के साथ थाबित है जब मैंने दिखाया था कि मुहमद कावे का पथर लेके जा रहा था तो चिचा ने का कि अपनी दोती खोल ले और मुहमद ने दोती खोली और कंदे पर राख ली और फिर उसके खड़ा है अब यहोशो के लेटा वाव हो और बॉल्स उसके जर्व से क्रिकट खेल लो एल्याव लॉंग स्टोरी शॉड मुहमद ने कावे की तामीर में मल्टिपल टाइम्स तावीर की है जहां पर 360 मैं कहता हूं कि मुझे एक दफा यह दिखाओ कि यह कैसे हो सकता है कि इतना हाई स्टेंडट का बंदा हाई स्टेंडड में जूं कह रहा हूं कि वह फैमिले इक हाई स्टेंडड की फैमिली जिसको काभे की कुणियां दी गें ती आप सब को भी पता है हदिसम सीराश के अındर बे new के मौहमद की ऑना टीइट की पास विस अन्याव ह।ैमिली और म इसको बड़ा भी कर रहे हो और वो वर्षिब ना करें उसी मंदर के अंदर हाउ दा है यह को मुझे बता है साइल बिल्कुल बिल्कुल आमिन यह वो मैं हमेशा कहता हूं ना कि के इसलाम जो है एक इंसान को दिमाग से अपंग कर देता है यह उसी की मिसाल इनके मुफ्ती मौ यह यह असल में प्रॉब्लम इनका नहीं है प्रॉब्लम इसलाम की वज़े से इनके अंदर आया है यह वाइरेस जो है यह बिमारी यह इसलाम के वज़े से मौमिन की जलेबिया भाई थैंक यू सो मच फॉर गिफ्टिंग 20 मेंबर्शिप्स थैंक यू सो वेरी मच अफिरा होता है बलके सिर्फ ममी जान ही नहीं अम्मी जान ही नहीं बलके अब्बु जान जो है वो भी काफिर है और यह बात तो खुद रसूल अच्छा इसमें अभी तुमने थोड़े दर पहले बोल दिया ना कि जहन्नम में फी नार आख के अंदर है सर्रेल है आठ के अदर सर्रे है था कि मैं जैद साब के स्टीम में जुड़नी कोशिश कर रहा था चालीस में तक्रीवन था उन्होंने मुझे लिया नहीं वहां किसी शक्स ने इसी चीज़ का जिकर किया कि वाई रसुल्ला के जो अबाजान है वो तो काफिर थे वो बंदा एंसर क्या देता है पता है त जाहे जाश्ट इमेजिन वो बोलता है कि मुझे इस बारे में जो हैना एक है मुझे चेक करना पड़ेगा मुझे देखना पड़ेगा क्या है जूट पर फॉल्स यह नोमेर 77 ने भी 10 membership स्क्रीए यार थैंक्यू यार ये दोनों बंदे जो हैं ना पता नहीं क्या है यार ये बंदे कमाद बंदे हैं यार जो जो से बोलो इसलाम पीस है मुहमाद हमेशा से अल्ला की बाद करता था कुरान कहता है हमने नहीं मानना अल्ला क्या कहता है हमने नहीं मानना अल्ला क्या कहता है हमने नहीं मानना हदीस क्या कहती है हमने नहीं मानना से इसीरा क्या क्या कहती है हम बोलेंगे मुहमाद कुरान गया भाड में, कूडे में डालो, आग में डालो, हमेनी परवा, हदीस को पकरो, कूडे में डालो, आग में डालो, हमेनी परवा, हम बोलेंगे मुहम्मद, कि वहोगा थे अलाहा की वाहधनियत प्रोग्लेम कर रहे थे अल्लहम दूल्ल्हा रभ से आपके सरे हैं कि याखने दिन तो इसे बात होती है अरे वह जीद्ट लोग सिवियर और अट देखो कितने सारे अभी यह जो खावन है यह बिना पलो के बैठी है यह अब यह हराम नहीं है जहन्मी जहन्मी अलहम्दलिल्ला यह इसका हमाएगा है अलहम्दलिल्ला क्या करें पैसा कमाने दे थोड़ा एड कर दें कि स्किप करें करें या साले को नई पैसा कमाने दे यार होगे पैसे बुरे होगे करने में भी आ उत्यान वहाँ इबादत करना जुम नहीं था यारे बच्चे के वाँ जुरुम नहीं था अभी रूक हो या आगे जाके आपके सीखना पड़ेगा के अंदर ना होता हो तो बहुत जो सोसाइटी उस वकट क्राइम नहीं मानी जाए वहाँ के बच्चे नहीं करते हैं सब्सक्राइब इसका मतलब यह कि आप उन्होंने का बिलकोल गुजारी है इमान लाते हैं तीन सवाल थे आपने का तीन सवालों के जवाब मिल जाएंगे तो इमान लियाओंगा जी बिसम ल्ला करें नहीं अब आपको परिसम लागरें पलती हो गई पलती होगी आप लिए अब अवलार के तीन सवाल हैं उनके जवाब मिल जाएंगे तो मैं इसलाम कबूल कर लूँगा एक्स मुसलिम भाई अपने साथ और एक मुठ्रे करें अलह मुठ्य आपना लह मैं पढ़ाओं या मुफिती साथ पढ़ाएं कि बिसमुल्ला करें मेरा भाई कि बज्स पढ़ना चाहता हूं कि अरफ में इसको खिए है यह बंद कर यारे समय स्क्रीव और भीए शूर इसको हो गया लाया लाया उस ने बोलता है आप सलम्सक्राइड कल्मा पढ़ना अधर यह थे अ यह लोग भी बहुत खुश हो गई इसी तरीके से अभी यह हमारे वहां पर आके क्या करता यह बंदा वो देखते हैं और यह एक बार नहीं आये कई बार आया है एक मिने यह आपके स्क्रीन के सामने अधर आगे अधर आगे पड़ादीश फिर से पड़ अल रसूल अल्लाह अल्लाह ने फर्माया अल्लाह की बंदियों को मत मारा करो रुक जा यही है ना यही है ना ओव मैं गिन्स यार छोड़ यार क्या जंगर लोग हैं यह कसम से कभी दर जाते कभी दर जाते हैं साले कभी ने नहीं लेकिन इतना मतलब लोगों को धोका देने की विएक हद होती है हाँ यह इसको हमने जब बोला कि तरह उल्मा को लेकिया बोलता है मैं इतना तुम्हारे को भारी पढ़ रहा हूं मैं ही काफी उल्मा की क्या जरूए और यह वहां पर जाके एक्स मुस्लिम पहले बनके जाता है और बाद में बोलता है मैं इमान कभूल कर रहा हूं तो यह यह शो करना चाहते है यह कि वाई देखो यह यह लोग इनको सुनके एक्स मुस्लिम मनते लेकिन हमारे पास आके यह लोग इसलाम कबूल कर लेते हैं अच्छा साहिल यह तो यह तो एक नेरेटिव बिल्डिंग है ना डाट से रिमूफ कर देशको कि मसला नहीं है लट देम इसलाम चोड़ रही है इस वकत वैस्ट में भी लोग चिखना शुरू हो गए अभी दुबारा चिखें हैं भी रीस मैंने एक वीडियो अपने इंग्लिश चैनल के ओपर शेयर की थी जिसमें वेस्ट का जो वो है नहीं मुफ्ती एहमद वो क्या नाम है उसका जिसकी स्क्वेर दाड़ी है जो बड़ा सीधा होके गर्दने कड़ा के बोलता है मैं उसने बोला है कि यार सबसे बड़ा इसकान करके रोग रोगं के बोल रहे हैंARS वेस्ट्रन सकॉलर सेकलर अच्याज अच्या फिर उसके बाद हमादे स्कॉलर को ले रहें पाकिस्द्धी स्कॉलर ये इन ने आपो पता रम्दान में रमदान के दूसरे यह बकवाथ है यहां पर भी संसस नहीं हो रहा जिस वकत होएगा तो पता लगेगा कि इंडिया में कितने छोड़नें इंडिया वले दिखो इंडिया में देखो तो आल्रेडि बहुत सारे आपको नाम आल्रेडि नज़रा रहे हैं मेजियर काम जो कर रहे हैं जफर हेरेटिक कर रहा है आप बैठे हो यहां पर मैं तो वैसी च्छोटा सा बच्चा हूँ इस मामले में लेकिन इतने बड़े बड़े लोग यहां बैढ़ के काम कर रहे हैं इंडिया में तो आप लगता है कि यहां पर इपॉस्टेसी रेट हद स यहां पर मसल्माना वाला तो उनकी आप वास्तसी आपको समझ नहीं आती नजर नहीं आती कि उन्हें नें कभी मस्जिद का रोख नी देखा कुरान कभी पढ़ा नहीं ठीक है हिंदू के साथ दोस्ती रखते हैं वह यह नहीं वह सिर्फ बाइनेम मुसलमाना उनकी इसलाम स जी सेलिबरेशिंगे यह देख वी रहेंगे यह दोएवरी अधर थींग पॉसिब तो